बीते 9 और 11 दिसंबर को भारत और चीन के सैनिकों में हिंसक झड़प हुई थी। इस झड़प में दोनों पक्षों के सैनिक घायल हुए थे। संसद में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारतीय सेना ने चीनी सेना को खदेड़ दिया। हालाँकि भारतीय सैनिकों को छोटी मोटे चोटें जरूर आई हैं। इससे पहले रक्षा मंत्रालय ने जो प्रेस रिलीज जारी की थी, उसमें यह कहा था कि साल 2006 से लेकर अब तक दोनों सेनाएँ आपस में कई मौकों पर ऐसे भिड़ती रही हैं। तवांग सेक्टर में कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पर चीन और भारत के लोगों में अपनी अपनी अवधारणाएँ हैं। अरुणाचल प्रदेश से ही बीजेपी के सांसद तापिर गांव ने कहा है कि चीन के ज्यादा सैनिक घायल हुए और तवांग भारत का इलाका है। कांग्रेस नेता शशि थरूर ने ये कहा कि तवांग पर चीन की बुरी नजरें हैं और भारत को सावधान रहने की जरूरत है। ऐसे में बीते 16 सालों में कई मौकों पर भारत और चीन के सैनिक आमने सामने आए हैं। हालाँकि हर बार बातचीत के बाद शांति बहाल हुई। चीन ने भी कबूल किया है कि झड़प हुई थी, लेकिन बाद में शांति बहाल हो गई। हम आपको बताते हैं कि आखिर तवांग का पूरा विवाद है क्या। साथ ही ये भी आपको बताएँगे कि आखिर चीन और भारत के क्या-क्या दावे हैं। पहले बात चीन की करते हैं। दरअसल चीन तवांग को दक्षिण तिब्बत का हिस्सा मानता है। यही नहीं, भारत और चीन जो 35 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करते हैं, उसमें भी कई जगह चीन को दिक्कतें हैं। पश्चिमी सेक्टर में चीन ने अक्साई चीन पर कब्जा किया हुआ है, जिसे भारत अपना हिस्सा मानता है। भारत का ही वो हिस्सा था। वहीं पूर्वी सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश पर चीन अपना दावा करता है। यहां तक कि चीन मैकमोहन लाइन को भी नहीं मानता। उन्नीस सौ बासठ के ही युद्ध में चीन ने अरुणाचल प्रदेश के आधे से ज्यादा हिस्से पर कब्जा कर लिया था। हालाँकि वो पीछे भी लौट गया था। इससे लेकर हमेशा से विवाद रहा है। चीन अरुणाचल प्रदेश को दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा मानता है। पीएम मोदी और दलाई लामा के अरुणाचल दौरों की भी आलोचना कर चुका है। इस विवाद के बीच साल उन्नीस सौ इक्यावन के आसपास पड़े थे जब चीन ने तिब्बत पर कब्जा किया था। कब्जे के बाद भारत ने तिब्बत को अलग देश की मान्यता दे दी थी। इसके बाद ही विवाद पैदा हुआ। एक कारण यह भी है कि अरुणाचल प्रदेश एक राज्य के रूप में साल उन्नीस सौ बहत्तर तक नक्शे पर नहीं था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में अरुणाचल प्रदेश को पहले एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, फिर उन्नीस सौ सत्तासी में इसे राज्य का दर्जा मिला। तवांग इलाके में बौद्ध मठ होने और छठे दलाई लामा के तवांग में ही पैदा होने के कारण चीन इस इलाके पर दावे करता है। अरुणाचल प्रदेश से ही आने वाले केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने कहा है कि अरुणाचल प्रदेश पुरातन काल से ही भारत का अंग रहा है। ये विवाद काफी पुराना है और इसमें कई उलझने हैं। भारत के अपने दावे हैं और चीन के अपने दावे। Times Now Navbharat digital originals की रिपोर्ट।